हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से TTML की। TTML जो कि एक लेवल के ऊपर खड़ा हुआ है, अगर उस लेवल को उसने ब्रेक किया तो उस काफ़ी बड़ा ब्रेकडाउन हो सकता है, बट अगर उसने एक रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो फिर से थोड़ा सा रनअप ले सकता है, बट रेजिस्टेंस लेवल काफ़ी ज़्यादा है इसके अंदर और चांसेस हैं कि ये स्टॉक जो है एक ज़्यादा कंसोलिडेट होता हुआ नजर आए इस लेवल के आसपास या थोड़ा सा और नीचे जाता हुआ नजर आ सकता है। 58 के आसपास की वीकली मंथली चार्ट के ऊपर आरएसआई है, यानी हमें 60 की चाहिए होती है। यहाँ देखिए 60 को जब इसने क्रॉस किया तब एक अच्छा इसके अंदर रनअप देखने को मिला था। अब ऊपर के लेवल से देखेंगे तो आरएसआई जो है वीक होती हुई नजर आ रही है और काफ़ी नीचे भी आ चुकी है। तो 58 के आसपास की है, 60 को क्रॉस करेगी तो फिर से मोमेंटम बन सकता है, बट अभी 58 के आसपास की है, यानी स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम है। वीकली चार्ट पे देखिए इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर आपको नजर आएगा। अब देखिए ये जो ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ की है, पहले इसी लाइन के आसपास जो स्टॉक था एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा था नीचे के लेवल पे। इस टाइप से जो स्टॉक था एक अच्छा खासा इसका सपोर्ट जोन बना हुआ था। जैसे इस लेवल को इसने ब्रेक किया तो स्टॉक काफ़ी ऊपर जाता हुआ नजर आया। अब ऊपर के लेवल्स पे देखिए जब ये स्टॉक फिर से नीचे आया तो स्टॉक ने इसी लाइन के आसपास ही जो पहले रेजिस्टेंस लेवल था इसके आसपास ही फिर से सपोर्ट लिया और इसके बाद फिर से यहीं से बाउंस बैक किया और अगेन देखिए आप इसी लेवल के आसपास आता हुआ नजर आ रहा है। तो ये जो लाइन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, क्योंकि पहले जो रेजिस्टेंस लाइन थी वो अब सपोर्ट की तरह इसके लिए काम कर रही है और आप देखेंगे मल्टीपल टाइम इसके आसपास ही स्टॉक बना है। 45 के आसपास की आरएसआई है, यानी 60 से काफ़ी कम है। देखिए 60 को जब जब इसने क्रॉस किया एक बाउंस बैक इसके अंदर देखने को मिलता है, आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं एक जो बाउंस बैक है यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर अभी 45 के आसपास की है, यानी 60 से काफ़ी कम है, तो बाउंस बैक का अभी थोड़े से चांसेस कम लग रहे हैं। देखते हैं इसको डेली चार्ट के ऊपर। तो डेली चार्ट पे स्टॉक देखिए आपको इस टाइप से दिखाई देगा। जैसे मैं आपको बताया कि ये जो लाइन्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन्स है। पहले भी स्टॉक जो है ऊपर के लेवल से जब नीचे आया था तो इन्हीं लाइन्स के आसपास इसने सपोर्ट लिया था और यहीं से इसने बाउंस बैक किया था। तो स्टॉक अब इस लाइन के आसपास ही फिर से आता हुआ नजर आ रहा है, यानी एक सौ ग्यारह रुपये के आसपास स्टॉक अगर पहुँचता है तो एक सपोर्ट जोन माना जाएगा, बट एक सौ ग्यारह रुपये को अगर ब्रेक कर देता है तो स्टॉक फिर से जो है नीचे जा सकता है, जो कि 100 से भी नीचे के लेवल बनते हैं इसके। तो ऊपर के लेवल के ऊपर देखिए स्टॉक जो है इस टाइप से एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। जैसे मैंने आपको बताया एक रेजिस्टेंस बना हुआ है और नीचे एक सपोर्ट जोन जरूर बना हुआ है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो स्टॉक काफ़ी नीचे जाएगा। अगर इसके लेवल भी देखें आप, स्टॉक थोड़ा सा यहाँ से नीचे आया, फिर थोड़ा सा ऊपर गया है, फिर नीचे आया, फिर ऊपर, और इस टाइप से देखें तो इसके जो लो हैं वो और भी नीचे होते चले जा रहे हैं। आप देखेंगे पहला लो था यहाँ पर बना था, फिर लो यहाँ बना है और उसके बाद लो देखिए तो लो जो है वो और भी नीचे हो रहे हैं। तो माना जा रहा है कि स्टॉक जो है हो सकता है यहाँ पर एक नया लो बनाता हुआ नजर आए। अगर नया लो की बात करें तो एक सौ ग्यारह रुपये के आसपास का ये जो लेवल है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, इसके आसपास स्टॉक जो है सपोर्ट ले सकता है। बट इसको अगर ब्रेक किया यानी एक नए लो की तरफ स्टॉक गया तो 92 तक के लेवल ये स्टॉक जो है दिखा सकता है। तो इस लेवल के ऊपर नजर रखिए 111 के ऊपर, जब तक इसके ऊपर है तो सेंटीमेंट पॉजिटिव है, बट अगर इसको ब्रेक किया तो 92 के लेवल भी दिखा सकता है। और जब स्टॉक इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकले तब आपको इसके अंदर पोजीशन बना सकते हैं। छोटा मोमेंटम इसके अंदर मिल सकता है जो इसको लगभग 134 के आसपास, 128 से लेकर 134 के लेवल तक ले जा सकता है। बट उससे बड़ी चाल आने के लिए फिर से एक रजिस्टेंस लेवल है जो कि 138 के आसपास का है। अगर उसे ब्रेक करेगा तभी क्या नया मोमेंटम बनेगा। तो यहाँ से स्टॉक जो है 128 से 134 तक जा सकता है। कंडीशन यही है कि इस लाइन को ब्रेक करके इसे ऊपर की तरफ निकलना होगा। तो नीचे के लेवल पर ध्यान रखिए 111 के ऊपर, और ऊपर के लाइन पे इस लाइन के ऊपर ध्यान रखिए, यहाँ पर भी इसको ब्रेक करेगा तब इसके अंदर कुछ मोमेंटम आएगा। डेली चार्ट पे भी 38 के आसपास की आरएसआई है, यानी 50 से कम है, तो यहाँ पर भी स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम ही नजर आती है। तो इन लेवल के ऊपर नजर रखिए, थोड़ा सा रिस्की शेयर है तो अपने हिसाब से जो भी रिस्क प्रोफाइल आपका है उसके हिसाब से इसके अंदर ट्रेडिंग कीजिए। तो एक सपोर्ट जोन के आसपास है, अगर उसे ब्रेक किया तो काफ़ी वीक हो सकता है। थैंक यू, धन्यवाद।